Hello friends, welcome to my channel Sami Khan TV. Friends, आज इस Video में मैं यह बताने वाला हूं कि सऊदी अरब में फर्स्ट Dose Corona vaccine लेने के बाद अगर आप Corona वायरस से Infected हो जाते हैं तो आप 2nd Dose नहीं ले सकते हैं। इसके लिए आपको 6 Months का वेट करना पड़ सकता है, क्योंकि जब भी आप 2nd Dose vaccine के लिए Sehhaty या Tawakalna application से अपॉइंटमेंट लेंगे तो वहाँ पे आपको अपॉइंटमेंट नहीं मिल पाएगा। तो चलिए मैं आपको चेक करके दिखा दे रहा हूँ। अपॉइंटमेंट लेने के लिए आपको Sehhaty application को ओपन कर लेना है। इसके बाद आप कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के ऊपर क्लिक कर दें। इसके बाद आपको यहाँ पे व्यू अपॉइंटमेंट्स के ऊपर आपको क्लिक कर देना है अपॉइंटमेंट लेने के लिए। यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगेगा, आप थोड़ा सा वेट कर लें। फ्रेंड्स, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन्स को भी क्लिक कर दें, ताकि जब भी मैं नेक्स्ट Video अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे।
इसके बाद आपको ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। थोड़ा सा इसको नीचे स्क्रॉल डाउन करने पे आपको यहाँ पे book the second dose appointment का एक ऑप्शन नज़र आएगा, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, dear due to your previous COVID nineteen infection you can not take the vaccine second dose based on M O H recommendation. Health of ministry की तरफ से ये कहा गया है कि आप अभी 2nd Dose नहीं ले सकते हैं, आपको कम से कम यहाँ पे 6 Months तक का वेट करना पड़ सकता है सेकेंड वैक्सीन के लिए। तो जो भी ब्रदर को फर्स्ट डोज लेने के बाद Corona infection हो जाता है तो उनको कम से कम 6 Months तक का वेट करना पड़ेगा 2nd Dose vaccine के लिए, क्योंकि आप यहाँ से Sehhaty या Tawakalna से 2nd Dose के लिए अपॉइंटमेंट नहीं ले सकते हैं।